हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ बहुत ही आसान सा बेसन से बहुत ही जल्दी बनने वाला ब्रेकफास्ट और उसी की वीडियो आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। खाने में टेस्टी लगता है, हेल्दी भी होता है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं किस तरीके से ये ब्रेकफास्ट रेडी करती हूँ। देखिए, सुबह की भागदौड़ में फटाफट से बन जाता है, इसमें एक्स्ट्रा चिकनाई भी नहीं डलती है। तो सबसे पहले हमने एक कटोरा ले लेना है और उसमें एक कटोरे में, अगर आप दो पर्सन के लिए बना रहे हैं तो एक छोटी कटोरी बेसन काफ़ी है। तो छोटी कटोरी बेसन ले लिया है। अब इसमें सबसे पहले डाल देंगे हम अपने मसाले। मसाले में सबसे पहले मैंने डाल दिया है नमक। नमक डालना आपको स्वाद अनुसार। थोड़ी सी अजवाइन डाल दीजिएगा, क्योंकि बेसन गैस बनाता है तो थोड़ी सी अजवाइन ज़रूर डालिए। थोड़ी सी डाल दिए हल्दी, थोड़ा सा डाल दिया धनिया पाउडर, थोड़ा सा डाल दिया है आंवला पाउडर। अगर आप अमचूर पाउडर इस्तेमाल करते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। और थोड़ी सी डाल दी हींग। थोड़ी सी डाल देंगे एक छोटी चम्मच चिकनाई। आप जो भी चिकनाई यूज करते हैं, चाहे तो सरसों का तेल और चाहे तो रिफाइंड। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी हमें डालना है, जैसे कि हमने एक छोटी कटोरी बेसन लिया है तो उसमें ढाई कटोरी पानी हमें डालना है। तो देखिए, इसी कटोरी से मैं ढाई कटोरी पानी इसमें डाल दूँगी। ये देखिए, तो बिल्कुल इसका एक पतला घोल तैयार कर लेना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें गांठें नहीं पड़नी चाहिए, बिल्कुल अच्छे से मिक्स करते हुए बिल्कुल पतला घोल तैयार कर लीजिए। अभी देखिए हमारा घोल तैयार हो गया है, एकदम पानी जैसा दिख रहा है ये। ऐसा ही घोल हमें तैयार करना है। देखिए, अगर आप थोड़ा सा घोल को गाढ़ा रखेंगे तो उससे क्या होगा, आपका बेसन टाइट जमेगा। और जब इस तरीके से घोल का आप बेसन जमाएंगे तो वो बिल्कुल पनीर के जैसा एकदम सॉफ्ट जमेगा। तो अब मैंने कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में डाल दिया है मैंने अपना बेसन और इसे चलाते हुए अच्छे से मीडियम फ्लेम पर पका लेना है। देखिए, इसे एक सेकंड के लिए भी हाथ को छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये इसकी गांठें बन जाएंगी। तो इसे बराबर चलाते रहना है। लगभग पाँच से सात मिनट में ये पककर तैयार हो जाता है। आपको दिख जाएगा कि जब ये गाढ़ा हो जाएगा जमने के लायक, गैस बंद कर देनी है। अभी मैं आपको दिखा दूंगी। देखिए, ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। इस तरीके से घुमाते हुए इसे चला देना। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है हमारा बेसन।
जब आप इस तरीके से बेसन जमाएँगे तो बेसन आपका बिल्कुल भी टाइट नहीं होगा, बहुत ही सॉफ्ट पनीर के जैसा लगेगा खाने में भी। तो इसी तरीके से बेसन जमा तो अब ये जब जमाने के लायक हो गया है तो हम एक थाली में लगा लेंगे हल्की सी चिकनाई और उस थाली में इसको निकाल देंगे जमाने के लिए। देखिए मैंने यहाँ पर इसमें थोड़ा सा घी लगा लिया था पहले ही और अब इसमें मैं अपना बेसन निकाल दूँगी इस तरीके से और बराबर फैलाते हुए इसे ठंडा होने के लिए रख देना है एक साइड। अभी देखिए ये पूरी थाली में मैंने फैला दिया है। अब इसको ठंडा होने के बाद हम कट कर लेंगे। अब इसके मैं पीस काट रही हूँ, आप अपनी मनपसंद के अनुसार इसके पीस काट लीजिए। मुझे छोटे छोटे पीस पसंद है पनीर के जैसे साइज़ के, तो मैंने छोटे छोटे पनीर जैसे साइज़ के पीस कट कर लिए हैं। तो अब देखिए मैं आपको निकाल कर दिखा देती हूँ कि हमारा बेसन कितना अच्छा जमा है। ये देखिए एकदम सॉफ्ट और बढ़िया बेसन हमारा तैयार हो गया है। तो इसे फ्राई करने के लिए अब हम तैयारी कर लेते हैं। इसे सिंपल प्याज में भी फ्राई कर सकते हैं, पर यहाँ पर मैं इसमें सारी सब्जियाँ ऐड कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने प्याज ले ली है पतली पतली लंबी लंबी काट कर। ये मैंने पत्ता गोभी बिल्कुल पतली पतली लंबी लंबी काट ली है। एक छोटे साइज़ की मैंने शिमला मिर्च को भी पतला पतला लंबा लंबा काट लिया है। दो छोटे साइज़ की गाजर और दो हरी मिर्च को मैंने बीच से लंबा लंबा काट लिया है। यहाँ पर मैंने करी पत्ता और अजवाइन ले ली है। देखिए बेसन को बनाने के बाद अजवाइन से फ्राई करना है। ये थोड़े से ले लिए मैंने सफ़ेद तिल। अब मैंने लोहे की कढ़ाई ले ली है, इसमें चढ़ा दूँगी थोड़ा सा सरसों का तेल। इसमें ज़्यादा चिकनाई का यूज नहीं करना है क्योंकि हेल्दी हेल्दी ब्रेकफास्ट हम तैयार कर रहे हैं। तो अब तेल को गर्म होने के बाद डाल दिया मैंने अजवाइन और करी पत्ता और अजवाइन को चटकने के बाद डाल दिया मैंने प्याज। प्याज को ऐड करने के बाद बराबर चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दो मिनट तक फ्राई करनी है, उसके बाद डाल देने हैं इसमें मसाले। देखिए बेसन में मसाला हम डाल चुके हैं, अब हमें सब्जियों के अकॉर्डिंग ही मसाला डालना है। तो सबसे पहले मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर और अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैं अपनी सारी सब्ज़ी ऐड कर दूँगी। तो सबसे पहले मैंने गाजर डाल दी क्योंकि गाजर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम में पकती है, तो इसलिए गाजर डालने के बाद हम डाल देंगे अपनी पत्ता गोभी। अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। देखिए सब्जियों को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ अच्छे से मिक्स कर देना है। इसके बाद डाल देंगे शिमला मिर्च। अब डाल देंगे मैंने सफ़ेद तिल। अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और सबसे लास्ट में अपना बेसन ऐड कर देंगे।
अच्छा कलर आ गया है सब्जियों पर। तो अब हम इसमें अपना besan besan ऐड कर देते हैं। बेसन को ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर दीजिए और गैस को बंद कर दीजिए। अब हमारा ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है। तो लीजिए गर्मा गर्म ब्रेकफास्ट फटाफट से रेडी हो गया है। ये देखिए, देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी उतना ही टेस्टी बना है ये। आप भी ट्राई कीजिए एक बार ये रेसिपी। अब मैं गर्मा गर्म सर्व करने के लिए प्लेट में निकाल रही हूँ। तो आज की मेरी ब्रेकफास्ट की प्लेट रेडी है। आप सभी भी ट्राई कीजिए और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thank you so much.